किरसी कानून जब से बना है तब से देश में चर्चा का माहूल गर्म है किरसी पर बने नए कानूनों पर किसानों ने सुनाई अपने मन की बात बरेली जनपत के आउना में किसान भाईयों से वारता हुई उसके आपको अंसे दिखाते हैं पहले अभी तक डीजल का रेट पचास रुपे था, आज सतर रुपे है, यूरिया का रेट दोसुर रुपे था, आज 270 रुपे है, पहले था, पहले था, आज 60 रुपे है, यूरिया का रेट दोसुर रुपे है, यूरिया का रेट था, आज 60 रुपे है, सरकार के रहे हैं हमने इस बार धान खरीद का जो लक्ष था उससे जदा खरीदारी करी ए क्या आपका धान विखा सरकारी नहीं में लगी तो पता नहीं कहां काज़ों में लग दी आपने क्या रिट बीचा हमारा तो 1000 रुपए गया मोटा दान और 15-0 नहीं किसान बिल सरकार ने बनाएंगे आप उसका समर्तन करते हैं क्यों नहीं करते हैं क्यों नहीं करते हैं इसे बिल से हमें क्या फायदा हो रहा है क्या हमारा जो दहान मेंस्टी के मेंस्टी पर जो बिकना था कानून आने से किसानों को मतलब बहुत बड़ा फाइदा और पूरे देस में ले जाने के लिए किराया कहां से आएगा बता लगा कि अगर हम माल बिशार्द की लेके जाएंगे तो पंदर रुप कुंटल के लेगा और उसे दूर बरेली लेके जाएंगे तो सो रुप कुंट नहीं करेंगे कि आपकी आयत दूगनी हुई है अच्छी हो गई है हमारी रही वची गाये खाय जा रहे हैं उन्हें रात बर रखाएं लील गायों को रखाएं और फिर बाद में अगर जैसे तैसे मेनत करके रात दिन जाके उसे पैदा वसूल कर पैदा बारी कर ले उसके जाद में आय दूगनी हो रही है और रहा पानी का दावाल अगर पानी की दुरूत होती है कि चलो बैसे जमीन पान नहीं ते अपने टूबेल लगवा लिए अब उसको जै उसका करजा और जा करकर आके तूबेल लगा लिया और उसमें किसके बाद भी बिजली नहीं गोल पड़िया कोई टाइम टेविली नहीं अठारा गंटे की बात करे जाती है मुस्कलते छे गंटे साथ गंटे लेट नहीं मिल पाती है वो भी काट काट के मिलती जितने खेत में पानी चला दिया उतना ही सूख जाता है तो मतलब आय दुगनी होने का कोई सवाल नहीं हूई आय दुगनी तो दुगनी रही दुगनी उसमें से आधी में से भी कटी जा रही है